नमस्कार दोस्तों, InFocus civil academy में आप सभी का स्वागत है। दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम लोग बात करने जा रहे हैं एपीएस की परीक्षा और RO/ARO की परीक्षा, इन दोनों ही परीक्षाओं के लिहाज से करंट अफेयर्स के महत्वपूर्ण सेक्शन के बारे में। करंट अफेयर्स के इस महत्वपूर्ण सेक्शन में स्पेशली हम लोग बात करेंगे कि इस विषय की स्मार्ट तैयारी हम लोग कैसे कर सकते हैं, स्मार्ट स्ट्रेटजी क्या हो सकती है। तो साथ ही हम लोग कुछ अन्य मुद्दों जैसे इसका वेटेज कितना होता है, उसके अलावा किस बुक से हम लोगों को इसको पढ़ना ज्यादा मुफीद रहेगा, या फिर कितने महीनों की करंट अफेयर्स हम लोगों के लिए पढ़ना ठीक रहेगा, इन सभी तमाम मुद्दों पर हम लोग बात करेंगे आज के अपने इस वीडियो में। इन सभी पर चर्चा करें उससे पहले एक चर्चा करना बहुत जरूरी है, जो आमतौर पर आप लोगों को वर्ड सुनने को मिलता है स्मार्ट स्टडी या स्मार्ट स्ट्रेटजी। ये वास्तव में होता क्या है, क्या होता है स्मार्ट स्टडी? तो देखिए, स्मार्ट स्टडी का सीधा सा मतलब यह होता है कि जो कॉम्पिटिटिव एडवांटेज वाले एरियाज हैं उनको पहचानना, उन पर पकड़ मजबूत करना। कॉम्पिटिटिव एडवांटेज क्या बला है? तो कॉम्पिटिटिव एडवांटेज का सीधा सा मतलब यह होता है कि भाई जो एरियाज में आपके कॉम्पिटिटर्स कम अच्छा परफॉर्म कर पा रहे हैं या नहीं अच्छा परफॉर्म कर पा रहे हैं, उनकी तुलना में आप उनमें बेहतर परफॉर्म कर ले जाएं। उसी प्रकार से जैसे मान लीजिए कि कोई परंपरागत युद्ध हो रहा है, पहले के जमाने में जो युद्ध होते थे उसमें यदि किसी को तीर चलाना बहुत अच्छा आता है, बाकियों को नहीं आता है, तो वो युद्ध जीत जाता था। उसी प्रकार से यहां पर भी हमें पहचान करनी है कि जो करंट अफेयर्स का सेक्शन है, आमतौर पर उसको लोग महीनों की मैगजीन्स ले करके और फिर एक तरफ से सारी चीजें पढ़ते जाते हैं। हमें वो काम नहीं करना है। हमें क्या करना है कि अपने कंटेंट को बहुत फिल्टर्ड रखना है, कम से कम रखना है और उससे ज्यादा अंक अर्जित करना है। स्मार्ट स्टडी का सीधा सा मतलब बस यही है, कंटेंट को बहुत फिल्टर्ड रखिए यानी छना हुआ रखिए और उससे फिर आप ज्यादा से ज्यादा अंक अर्जित कर सकें, यानी आपको बहुत ज्यादा बर्डन। आप देखते होंगे कोई भी मैगजीन आप करंट अफेयर्स की उठा लीजिए, आप मंथली मैगजीन उठा लीजिए अभी जुलाई अगस्त की कोई भी, उसमें आप देखेंगे केवल अगर आप बुक्स का ही मान लीजिए देख लीजिए, एपीएस में तो आपको पता है कि भाई बुक्स जो है वो बुक्स वाले सेक्शन से ही 10 नंबर के प्रश्न आने, लेकिन आपको करंट अफेयर्स की मैगजीन में अगर आप बुक वाला सेक्शन उठा लेंगे कि इंपॉर्टेंट बुक्स कौन सी चर्चा में रही, उसी में देखेंगे तो लगभग 45 से 50 बुक्स का एक महीने की मैगजीन में दे देता है। इस हिसाब से यदि आप साल भर की मैगजीन करेंगे तो 12 पंजे 60 यानी 600 बुक्स को आपको स्टडी करना है। ये केवल करंट अफेयर्स से रिलेटेड है। इसके अलावा जो परंपरागत पुस्तकें हैं आपके हिस्ट्री में वो सभी अलग हैं, जो प्राचीन इतिहास में, मध्यकालीन या आधुनिक इतिहास में आप लोग पढ़ते हैं वो सभी अलग हैं। इसके अलावा केवल करंट अफेयर्स से 600 पुस्तकें। तो आप समझिए मैगजीन को होलिस्टिक अप्रोच के साथ पढ़ना वास्तव में सही नहीं होता है, इसलिए स्मार्ट स्टडी की जरूरत होती है।
आज के इस वीडियो में हम लोग उन्हीं सब मुद्दों पर बात करेंगे। देखिए, बात हम लोग करने जा रहे हैं दो महत्वपूर्ण एग्जाम्स जो इस समय चर्चा में बने हुए हैं। पहला है एपीएस और दूसरा है RO/ARO। जहां एपीएस की परीक्षा आपकी नवंबर से दिसंबर माह में होना संभावित हुई है, वही RO/ARO की परीक्षा आपकी दिसंबर या जनवरी, दिसंबर लास्ट या जनवरी में इसकी परीक्षा होनी संभावित है। ऐसे में देखिए, एपीएस की परीक्षा में आपको पता है कि 10 नंबर वहां पर मुतमईन है कि वहां पर पहले से ही दे रखा है कि 10 नंबर का ही प्रश्न पूछे जाएंगे करंट अफेयर से। ये लगभग समतुल्य है। ये समतुल्य है किसके, तो हिस्ट्री का जो आपका पोर्शन है वो, ज्योग्राफी तो हटा दीजिए, यहाँ पे नहीं है, इंडियन ज्योग्राफी है। इंडियन ज्योग्राफी आपका कितना पढ़ना होता है और उसके बाद केवल 4 नंबर का उसका वेटेज है, ठीक है। उसके अलावा आप देखेंगे तो साइंस, हिस्ट्री, साइंस, पॉलिटी, ये सभी सब्जेक्ट हैं जो कि करंट अफेयर्स के बराबर हैं। अब आप सोचिए कि हिस्ट्री में आपको कितना पढ़ना रहता है, ठीक है, 3-3 बुक्स आपको पढ़नी रहेंगी और उसके अलावा करंट अफेयर्स में आपको कंपेरेटिवली यहां पर कम पेजेस में ही काम हो जाएगा। तो इस लिहाज से यहां पर क्या हमारे लिए रणनीतिक रूप से ज्यादा महत्वपूर्ण है? ऐसा नहीं है कि हिस्ट्री नहीं महत्वपूर्ण है, लेकिन हमें अपने सोर्स डिफाइन करने होंगे हिस्ट्री के लिए और करंट अफेयर्स के लिए। जब दोनों का वेटेज समान है तो फिर हमें किसको ज्यादा रिवीजन करना होगा, कहां पर ज्यादा ध्यान देना होगा, किसको किस बुक से करना होगा, यह समझना बेहद जरूरी है। ये सभी बातें हम लोग अपने अपकमिंग वीडियोज में भी करेंगे। आज के वीडियो में भी काफी चीजें क्लियर होंगी आपको। इसके उलट यदि हम लोग RO/ARO में देखते हैं तो लगभग यहां पर 21 से 22 प्रश्न का एवरेज बैठता है। एवरेज का मतलब आप यदि विगत वर्षों के प्रश्न पत्र को देखिए तो एक साल में 2021 में पूछा गया 16 प्रश्न, उसके पहले जो पूछा गया 2016 के री एग्जाम में उसमें आपका ये पूछा गया था 25 प्रश्न, उसके पहले कितना पूछा गया तो ये पूछा गया 23 प्रश्न, उसके पहले कितना पूछा गया तो ये पूछा गया 15 प्रश्न, उसके पहले कितना पूछा गया तो 22 प्रश्न। ये कुछ ऐसा है आंकड़ा जो कि लगभग हमारी टीम में सभी को रिवाइज काफी बार याद हो चुका है, क्योंकि RO/ARO का हम लोग बहुत ज्यादा उस पर सारी टीम ही हमारी बहुत डेडिकेटेड है। तो ये ऐसा है कि 21 से 22 नंबर यहां पर हमें एवरेज देखने को मिलते हैं और ये लगभग उसी के समतुल्य है जैसे कि आपका हिस्ट्री है, यहां पर भी 21 से 22 नंबर का मिलता है देखने को। ज्योग्राफी यदि आप देखेंगे तो ज्योग्राफी लगभग 14 नंबर की पूछी जाती है इंडियन ज्योग्राफी, और 6 से 7 नंबर की आपकी वर्ल्ड ज्योग्राफी पूछी जाती है। तो यानी ज्योग्राफी भी लगभग उसी के समतुल्य है। इसके अलावा यदि आप देखेंगे तो रीजनिंग हो गया, पॉलिटी हो गया, पॉलिटी 9-10 नंबर की, इन सभी से ज्यादा वेटेज यहाँ पे करंट अफेयर्स का है। तो एक बात तो निर्द्वंद है कि करंट अफेयर्स की महत्वपूर्ण भूमिका है। कुछ सब्जेक्ट ऐसे हैं जैसे हिस्ट्री वगैरह जिसमें हम लोगों को ज्यादा पढ़ना होता है और उसके बावजूद भी यहाँ पर हमें समान वेटेज मिल रहा है, यानी कि हम लोगों को करंट अफेयर्स को ज्यादा महत्व देना है, क्योंकि इसमें कम कंटेंट पढ़ करके ज्यादा हम लोग कर सकते हैं। अब बात आती है इस पर कि वास्तव में हम लोगों को कितने महीनों की करंट अफेयर्स पढ़नी चाहिए, क्योंकि ये एक प्रश्न सबसे ज्यादा पूछा जाने वाला है। तो देखिए कितने महीनों की पढ़नी चाहिए, तो आपको सीधा मैं बता दूं हिसाब कि एग्जाम डेट जो भी होती है उसके 20 दिन पहले का लगभग आप लोग करंट अफेयर्स इग्नोर कर सकते हैं। ठीक है, वो इग्नोर इसलिए कर सकते हैं क्योंकि यूपीपीएससी के अभी तक के इतिहास में कभी भी ऐसा नहीं हुआ है कि वो लोग एकदम 20 दिन के अंदर का ही करंट अफेयर्स पूछ लिए हों। हाँ, कुछ एक परीक्षाओं में ऐसा होता है, मैं इससे इनकार नहीं कर रहा हूं। जो वनडे एग्जाम्स कुछ हैं उनमें यदा कदा वो लोग पूछ भी लेते हैं, परंतु यूपीपीएससी के एग्जाम्स में ऐसा नहीं होता है। तो 20 दिन की आप लोग करंट अफेयर्स लगभग इग्नोर कर दीजिए। उसके बाद के जो लास्ट 3 मंथ्स हैं, मान लीजिए कि आपकी परीक्षा है, अगर दिसंबर में परीक्षा होती है तो यानी कि सितंबर, अक्टूबर, नवंबर, आपके संभव है कि इसमें 50% क्वेश्चन जो है वो लास्ट 3 मंथ्स की ही मैगजीन से आ जाए, क्योंकि ऐसा ही पैटर्न हम लोगों को लगभग 2018 से देखने को मिल रहा है, जहां पर हम लोगों को लास्ट 3 मंथ्स का सबसे ज्यादा वेटेज देखने को मिलता है। उसके 3 महीने पहले, उसके 3 महीने पहले इसका वेटेज थोड़ा कम है इससे, लेकिन यह भी हम लोगों को अध्ययन करने की बहुत ज्यादा जरूरत है, क्योंकि प्रश्न काफी सारे यहां से भी बनते हैं। लगभग एक मैं आपको मोटा मोटा आंकड़ा दूं तो लगभग 30% आप मान लीजिए, ठीक है, 30 से 35% ज्यादातर वैसे 6 महीने में ही कवर हो जाता है। यानी जो आपकी एग्जाम डेट है, एग्जाम डेट के 6 महीने पहले का यदि आप करंट अफेयर्स कर लेते हैं तो आपको ज्यादातर प्रश्न उससे मिल जाएंगे। लेकिन कुछ प्रश्न ऐसे होंगे जो उसके भी 3 महीने पहले के होंगे, ठीक है, कुछ प्रश्न उसके भी 3 महीने पहले के होंगे, तो उनको हम लोगों को करने के लिए, हम लोगों को यह ध्यान देना होगा कि वास्तव में ये जो 3 महीने लास्ट 3 मंथ्स के हैं उसको हम लोगों को भी कवर करना है। यानी इन शॉर्ट अगर मैं बात करूं तो लगभग यहां पर 9 मंथ्स की करंट अफेयर्स हम लोगों को एग्जाम के पर्सपेक्टिव से देखनी ही देखनी है। मगर उसमें ध्यान देने योग्य बात सबसे ज्यादा यह है कि लास्ट 3 मंथ्स की सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट होती है, उसके जो एकदम जुड़े हुए 20 डेज हैं उनको आप इग्नोर कर सकते हैं। उसके पहले के 3 मंथ यानी 6 मंथ, जो लास्ट 3 मंथ के बाद वाले 3 मंथ है उनको थोड़ा सा इससे कम आप ध्यान दे सकते हैं। लेकिन ये 3, मेरा ये आग्रह रहेगा आपसे कि किस बुक से पढ़ें, इसको यदि समझना है तो आप पहले ये समझ लें कि किन महीनों की करंट अफेयर्स इंपॉर्टेंट है, अब देखिए, बात करते हैं कि कौन सी बुक से हम लोग पढ़ सकते हैं, कौन सी बुक से पढ़ सकते हैं। यदि बुक्स पर हम लोग स्टडी करें तो यहां पर देखिए एक बात हमें समझ में आती है कि एक बुक आती है जो कंपाइलेशन के तौर पे आती है, ठीक है। कंपाइलेशन जो आती है वो आपको एग्जाम के नजदीक ही आती है, लगभग 20 दिन 25 दिन पहले आती है। वो कंपाइलेशन की यदि बात करें तो सबसे अच्छी जो मानी जाती है वो आपकी मानी जाती है घटना चक्र, जीसी मतलब घटना चक्र, उसके साथ साथ घटना सार, ये दोनों बहुत ही अच्छी बुक है। घटना चक्र थोड़ी सी डिटेल में होती है लेकिन चीजों को समझाती अच्छे से, इस वजह से घटना चक्र बहुत ज्यादा लोकप्रिय है। लगभग पिछले 10 से 12 सालों से इसने अपनी एक पहचान बनाई है, काफी लोकप्रिय पुस्तक है और इससे बाहर बहुत कम ही प्रश्न जाते हैं। घटना सार इसके उलट इसको और ज्यादा मैटर रिफाइन करके टू the point बना करके वन लाइनर के रूप में भी कई बारी घटना सार वो प्रस्तुत की जाती है, ठीक है। तो यहां पर ये दोनों पुस्तकें आपके कंपाइलेशन के लिहाज से महत्वपूर्ण हैं और ये उनके लिए ठीक है कि जब भी आपका एग्जाम नजदीक आता है तो वहां पर आपको ये कंपाइलेशन एक बार रिवाइज करना ही है। लेकिन अभी के लिए आप क्या कर सकते हैं, आप इसका वेट तो कर नहीं सकते हैं, जबकि आपको पता है कि 10 नंबर जैसा एक महत्वपूर्ण वेटेज, यानी हिस्ट्री, पॉलिटी, साइंस, इनके जैसा एक महत्वपूर्ण वेटेज एपीएस की परीक्षा में निश्चित है और वहीं RO ARO की परीक्षा में भी हिस्ट्री, ज्योग्राफी जैसे महत्वपूर्ण वेटेज के आधार पर 21 से 22 प्रश्न आपके करंट अफेयर से पूछे जाने हैं। तो फिर आप अभी निर्द्वंद होकर और किसी भय से मुक्त होकर नहीं बैठ सकते हैं, आपको मंथली मैगजीन भी कायदे से कवर करनी चाहिए, ठीक है। ये बात सही है कि कंपाइलेशन से आपको ज्यादातर प्रश्न मिल जाएंगे, परंतु उन प्रश्नों की संख्या लगभग 70% ही होगी, इससे ज्यादा प्रश्न मिलना अब मुश्किल हो गया है। अभी 2-3 साल पहले तक यह होता था कि कंपाइलेशन से ही आपको 90% क्वेश्चंस मिल जाते थे। बात करते हैं यदि मंथली मैगजीन पे, तो मंथली मैगजीन में यदि आप देखेंगे तो कुछ मैगजीन्स आती हैं, जैसे एक आपकी आती है घटना चक्र की, बहुत ही अच्छी मैगजीन है, चीजों को बहुत अच्छे से डिटेल में कवर करती है और स्पेशली ये लोक सेवा आयोग के ही प्रश्नों को फोकस करती है, इस वजह से लोक सेवा आयोग के एग्जाम्स के लिए रामबाण कही जा सकती है। घटना सार की मैगजीन जो आती है वो आमतौर पर ये लोग मंथली के बजाय जो 3 महीने की, 6 महीने की ऐसे निकालते हैं। और ये घटना सार की मैगजीन भी, जैसा कि मैंने पहले ही बताया है, आजकल बहुत चर्चा में है, लगभग पिछले 5 साल से कुछ ज्यादा ही ये चर्चा में आ गई है और वन लाइनर होने के नाते, टू the point होने के नाते इस वजह से भी यह हो सकती है। घटना सार की भी मैगजीन अच्छी है। उसके अलावा आप देखेंगे तो दृष्टि आईएएस की एक मैगजीन आती है, दृष्टि आईएएस की वास्तव में दो मैगजीन आती है। एक आती है दृष्टि करंट अफेयर्स टुडे के नाम से, जो आईएएस की परीक्षा के लिए ज्यादा उपयोगी सिद्ध होती है, और एक आती है दृष्टि पीसीएस के नाम से, जो कि पीसीएस की परीक्षाओं को केंद्र में रखकर बनाई गई है। हालांकि बहुत ज्यादा उपयोगी ये मैगजीन नहीं है। अगर बात करें यूपीपीएससी की तो बहुत ज्यादा उपयोगी वहां पर दिखती नहीं है, क्योंकि इसमें जो इश्यूज कवर किए जाते हैं वो ना तो इतने अच्छे हैं कि आपके यूपीपीसीएस मेंस की परीक्षा में उपयोगी सिद्ध हो, और ना उसमें इतने ज्यादा फैक्ट्स अच्छे हैं कि वो आपके प्री की परीक्षा में भी बहुत ज्यादा उपयोगी हो। तो इसको आप चाहे तो कर सकते हैं, लेकिन वही है कि आपको घटना चक्र का कंपाइलेशन या घटना चक्र को भी आपको फॉलो करना जरूरी है। इसके अलावा एक मैगजीन आजकल और बहुत चर्चा में बनी हुई है, वो है उत्कर्ष। उत्कर्ष की मैगजीन की यदि बात करें, शिक्षक बहुत बेहतरीन है, बहुत अच्छे हैं, लेकिन यूपीपीएससी की मैगजीन, यूपीपीएससी के एग्जाम पैटर्न में इनकी मैगजीन बहुत ज्यादा उपयोगी सिद्ध नहीं होती है। आप प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस को देख करके और इनकी मैगजीन के पैटर्न को देख करके ये अंदाजा लगा सकते हैं, उसमें कोई भी चीज ऐसी छिपी हुई नहीं है, ठीक है। और किसी की आलोचना करने का मेरा मकसद भी नहीं है, मैं जो चीजें हैं उसका ऑनेस्ट रिव्यू बस आपको दे रहा हूं, उससे ज्यादा कुछ भी नहीं। यहां पर यदि बात करें इन शॉर्ट अगर कि क्या कंक्लूजन निकलता है, पहली बात कि चूंकि आपका मंथली जो लास्ट 3 मंथ्स हैं उसके लास्ट 3 मंथ्स हैं वो ज्यादा इंपॉर्टेंट हैं, लगभग आपको 75% आपको लास्ट 6 मंथ से ही मिलता है। इसलिए मेरा यह सजेशन रहेगा कि अभी से आप जो मंथली करंट अफेयर्स की मैगजीन है, स्पेशली जो जुलाई नाम के शीर्षक से लिखी होती है, उसको आप पढ़ना शुरू कर दें। तो मंथली करंट अफेयर्स आप पढ़िए घटना चक्र के माध्यम से, घटना चक्र की मैगजीन आप ले सकते हैं और मंथली जो है वो जुलाई, अगस्त, सितंबर, अक्टूबर, नवंबर, दिसंबर आपके 6 महीने आराम से कंप्लीट हो जाएंगे, ठीक है। उसके अलावा यदि देखेंगे तो आपको घटना सार की मैगजीन आपकी कंपाइलेशन के तौर पे आएगी, लेकिन वो वही बात है कि एक रिस्क रहेगा क्योंकि आपको 70% क्वेश्चंस ही वहां से देखने को मिलेंगे। इसके अलावा यदि बात करें तो हम लोग इस पर क्या कर रहे हैं, हम लोग अपने RO ARO के कोर्स में करंट अफेयर्स के लिए एक सेपरेट बैच, सॉरी सेपरेट बैच नहीं बल्कि सेपरेट वहां पे चीजें कराई जा रही हैं जनरल स्टडीज के ही बैच में। उसके अलावा हम लोग अब लॉन्च करने जा रहे हैं एक सेपरेट बैच करंट अफेयर्स का, जिससे रिलेटेड डिटेल्स आपको हमारी अगली क्लास में, संभवतः कल ही की क्लास में, उसमें सारी डिटेल्स दे दी जाएंगी। किस तरह का बैच होगा, क्या चीजें होंगी, क्या उसमें केवल वीडियोज होंगे, केवल नोट्स होंगे, या फिर क्वेश्चन आंसर्स की भी प्रैक्टिस होगी। इन सभी मुद्दों पर हम लोग बहुत अच्छे से बात करेंगे, आपको सारी बेनिफिट्स बताएंगे और बहुत ही नॉमिनल रेट पे वो काम होगा।
ताकि ये जो करंट अफेयर्स के नाम पर कुछ भी पढ़ाया जा रहा है, कुछ भी बेचा जा रहा है और स्टूडेंट्स को कहीं ना कहीं गुमराह किया जा रहा है, क्योंकि अनफिल्टर्ड कंटेंट दिया जा रहा है। अनफिल्टर्ड का मतलब बिना छना हुआ, और वो वास्तव में मैगजीन पढ़ने से ज्यादा वृहद हो जाता है वो कंटेंट। तो हम लोग क्या करेंगे, इस मैगजीन्स को, जो भी मैगजीन्स इंपॉर्टेंट हैं उन सभी का बहुत छना हुआ मटेरियल वो आपको अपने बैच के माध्यम से देंगे, अपने नोट्स के माध्यम से देंगे, अपने क्वेश्चन आंसर्स के माध्यम से देंगे। इन सभी को हम लोग अपने बैच में लेकर के आ रहे होंगे और बने रहिए हमारे चैनल पे। उम्मीद है आपको करंट अफेयर्स से संबंधित काफी सारे डाउट्स क्लियर हुए होंगे। इससे रिलेटेड कुछ और भी सब्जेक्ट्स पर हम लोग अपकमिंग वीडियोज में बात करेंगे। बहुत बहुत धन्यवाद, नमस्कार।